हमारे एक्सपर्स हमारे साथ है रजट बोस और केस सुग्रमन्यम और साथ ही अब कार्यक्रब में वाइदा कारोबार की रहनीती देने के लिए शामिल हो चुके हैं एंजल ब्रोकिंग के डेरिवटिव हैड सिदार्थ बामरे सिदार्थ गुड मॉनिंग स्वागत है आपका सेंबी से आवाज पर साथ हजार पांच सो क्या इसके नीचे खत्रे बढ़ रहे हैं बाजार के लिए और जो हाइस ओपन इंटरेस्ट में अब भी बना हुआ है ये क्वाली कब आएगी जिन्होंने पुट बेचे हुए है वो कब प्रेशर में आएंगे ये बताईए है गुड मॉनिंग जी सबसे पहली बात तो बहुत ज्यादा लोगोंने पुट बेचे नहीं है ज्यादा दर खरीदारी हुई है और FIS भी हम देख रहे थे कि लास्ट और FUTURS MARKET से ज्यादा है, OPTIONS के MARKET में ज्यादा अक्टिव है तो CLEARLY हमने बाइन देखी है, PUT CALL RATIO 0.8 है इसका ये मतलब कि CALL में ज्यादा बिल्ट अप है PUT से ज्यादा हाला कि 7500 की STRIKE काफी उठके आ रही है क्योंकि इसमें काफी बिल्ट अप है लेकिन हमने देखा है कि 7700, 7600, 7800 की CALL में भी सिग्निफेंट बिल्ट अप है जो कि मुझे लगता blend of long and short है जहां तक लेवल का सवाल है कल जिस तरह से अपसाइड आया नीचे के लेवल से काफी लोगों को ऐसे लग रहा है कि bottom formation हो चुका है और यहां से trend reversal signs है I am not saying कि bottom form हो चुका यह trend reversal है लेकिन यह market में बहुत जादा downside from current levels at least this series में मुझे नहीं दिख रहा है आज जिस तरह से SGX Nifty के संकेत है global Qs को लेके crude oil price below $30 जो चल रहा है उसको लेके हो सकता है कि 100-100 points की gap down opening हो और हम लोग वहां से कल के लोग के आज पास support लेके फिर थोड़ा bounce back दिखाए ऐसी situation में मैं traders को सब्लाद हूँगा कि light है options की volatility बढ़ रही है as a investor in this market I am ready to invest around 7200-7100 level from a long term perspective एक strategy दे रहा हूँ अब आज जब यह gap down होगा market तब implied volatility आपकी और बढ़ जाएगी 18 टका है मेरे खाल से 20-21% तक implied volatility जा सकती है January के 7100 और 7200 के put option बेचे अगर market वह level तक जाता है तो वह level पर खरीदारी करे from an investment perspective जा तक मुझे लगता है market वह level तक नहीं जाएगा और वह premium of pocket in करोगे so high ivs में out of money put option आज बेचे ये मेरी सला रही बहुत तकड़ा downside market में ये series में नहीं दिख रहा है चले तो यहां से जादा गिरावट नहीं देखने को मिलेगी ये राय सिधारत की और कहरे है कल का low 7425 ये था कल का निफ्टी का low यहां से नीचे जाने की जादा गुंजाईश नहीं लग रही है उने एक छोड़ा सा ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद भी रेज़त बोस के सुब्रेमिन नताब और सिधारत भामरे से हमारी चल्चा जारी रहेगी और लेकर आएंगे माकेट का प्रे-विनिंग सेशन और नजर रहेगी इनफोसिस के नतीजों पर कभी भी आ सकते हैं इसके नतीजे क्या एक्सपेक्टेशन से कैसे आएंगे नंबर से सब पर बात करेंगे कुछी देर में एक ब्रेक लेकर अभी हाजर होते हैं लेकर आएंगे पहला सोदा पहला सोदा में आप सबका स्वागत है बाज़ारों के खुले की तैयारी प्री ओपनी सेशन में लेकर उससे पहले एक बार संकेत देख लें दुनिया पर के अब आईए एश्याई बाज़ारों पर कहां से इतना प्रेशर है निकई जापान के बाज़ार सबसे ज़्यादा दवाव में ठीक उतने गिरें जितने अमेरिकी बाज़ार साड़े तीन परसंट साड़े 600 पोईंट का नुकसान है निकई में लेकिन बाकी बाज़ार उतने दो परसंट का नुकसान है निकई को छोड़ कर अब एक बार अगर आपने टीवी से डेरी से खोला है तो आपको मैं दाव बता दूँ कि अमेरिका में 366 अंको की कमज़ोरी कल देर रात हुई है और वहां से एश्याई बाज़ानों पर दबाव बनता हुआ दिख रहा है न संकेत आपके सामने कल के बैसिस पर FN और D.I.S के डेटा तो नूटल है लेकिन F.I.S ने कल थोड़ी खरीदारी किये शोट कवरिंग किये ग्लोबल खराब है तो सबसे ज़्यादा अगर आपको किसी चारों संकेतों में फोकस करना है तो वो सिर्फ और सिर्फ पहले वाला ह ग्लोबल मार्केट और वहां से संकेत खराबी क्यातिव दिखने कुछ और स्टॉक जहां पर एक्शन आज रहने वाला है राय ली जाए उससे पहले बैंक निफ्टी सिद्दार अपनी राये दे कैसे ट्रेड किया जाए बैंक निफ्टी ये जो 15,800, 700 का लेवल है और 16,000 काफी बार इसने यहां से सपोर्ट लिया है डेफिनेटल इनो आज गैप डाउन में ये सपोर्ट जाता हुआ दिख रहा है और ये इंडेक्स है जापे हमने दिखा है कि बहुत जादा शॉट कवरिंग नहीं हुई हाला कि कल के सेशन में हमने देखा कि 5% 3-5% का रिदक्शन इन ओपन इंटर्स हुआ है लेकिन जो PSU स हैं वहाँ पर हमें नेगटिविटी दिख रही है एक्सेस बैंक थोड़ा बाउंस बाउन सब्सक्राइब बता सकता था वैसे संकेत आ रहे हैं लेकिन बहुत जादा स्टेंथ है ऐसा नहीं है HDFC बैंक थोड़ा न्यूटरल टाइप है आइसे से बैंक में भी मुझे सेलान राइजी लग रहा है तो combining this with Nifty view मुझे लगता है कि बैंक निफ्टी अंडर परफॉर्म कर सकता है और यह सपोर्ट जाएगा लेकिन यह सपोर्ट जाने के बाद क्या बैंक निफ्टी बहुत जादा तूट जाएगा I think it can move towards 15,200, 15,100 जहापे मुझे लगता है कि नेक सपोर्ट है मैं निफ्टी में शौट करने की सला नहीं दे रहा हूं लाइट रहने की सला दे रहा हूं बैंक निफ्टी में अगर किसी की शौट है तो वो होल्ड कर सकता है यह मैं कहूंगा क्योंकि मुझे लगता है कि bank nifty would continue to underperform for remaining part of the series also okay चलिए तो यह राय बैंक nifty पर नजर रहेगी infosys के नतीजों पर भी कुछी देर में चर्चा यही थी कि बाजार खुलने से पहले इसके नंबर साने वाले है अनल और infosys बाजार का मूट बनाने या बिगाड़ने का बड़ा काम कर सकता है जैसा कि रज़त भी कह रहे थे कि अगर इस अपॉंट्मेंट आई तो दबाओ देखने को मिलेगा कल यह अच्छी जाल देखी थी तो इस तरह के जब खराब डॉबल संकेतों तो कम से कम infosys निराज ने करें यह बहत जरूरी होगा इनसेस के नतीजों पर हम खास कवरेज आपके लिए लेकर आएंगे लेकर उससे पहले एक बार प्री ओपनिंग सेशन पर नज़र आ ले साथ अंक सत्तर अंक नीचे है निफ्टी और सेंसेक्स 32 अंक नीचे आपको नज़र आएगा Tata Steel 10% नीचे दिख रहा है S&P ने इनकी रेटिंग एक नौच गटाई है डबल बी से डबल बी माइनस की है Vedanta 4% नीचे Infosys 3% नीचे Ultra Tech में 3% का नुकसान Indocent Bank 5% नीचे यह कुछ स्टॉक है जो इसक दबाओं में दिख रहे हैं शुरुआती प्री आपनी सेशन में लेकिन एक सेल टेक 10% उपर दिख रहा है यहां पर तो कुछ रियलिस्टिक लेवल आने चाहिए थोड़ी देर में उस पर हम नज़र रखेंगे यह 685 के आसपास कल हमने रुपय में क्लोजिंग होते वे देखी थी तो मैं देख रहा हूं कि कि करेंसी मार्केट में किस तरह कि आज शुरुआत होती उस पर भी नज़र रखनी चाहिए हमें करेंसी मार्केट में क्या कहीं कोई रिक्तवरी के संकेर आते कमजूरी है 66.98 तो 67 के लेवल के बेहद करीब खुलता हुआ दिखा है करेंसी मार्केट का हाल थोड़ा सा डीला नज़र आ रहा है 67.15 यह ज्यादा अहम लेवल होगा क्योंकि पिछली गिरावट में रूपया वहां तक पहुंचा था और वहां से एक रूपय के आसपास की रिकवी तूटता हुआ दिखा है करेंसी मार्केट में 67 रूपय और तीन पैसे यह इस वक्त का लेवल है करेंसी मार्केट में रूपय का तो अगला लेवल जो आपको नज़र में रखना है और क्या लेवल आपको ध्यान में रखनी चाहिए उससे पहले कुछ और स्टॉक्स जहां पर एक्शन आज के सेशन वह सकता है राई ली जाए SBI में गौर्लमेंट सेक्स की तरफ से एक रिपोर्ट देख रहा था उन्होंने कहा है कि अब ये हमारा हाई कन्विक्शन आइडिया नहीं रहा लक्ष गटाया है 330 से 290 का और इस लिहाज से राए लेना चाहता हूँ चार्ट पर रजट आपसे बताईए SBI शौट करेंगे SBI आज के दिन अगर 198 के नीचे ट्रेड करता है तो ये फिर से शौट ही बन जाता है और कल का जो लो था यह लो था इस 194 वह पहला सपोर्ट होगा उसके बाद में आज के लिए नेक्स सपोर्ट बहुत हैं सपोर्ट है 189 का बट इस भी आई कल जो हमर लाइन दिया था आज अगर बजार्स इसको साथ देदे तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत रिकावरी आप देख सकते थे बट अभी समझ में नहीं आ रहा है कि वो रिकावरी आएगा कि नहीं खास करके आना का पॉसिबिलिटी इस कम ही लगता है और 189 वोड़ बीड सपोर्ट तो वाच आउट फॉर वो इतना जल्दी तूटेगा नहीं लगता है 20 पैसे की कमजोरी समय रुपए में देखने को मिल रही है मुझे याद है दिसंबर में 15 दिसंबर को 67 कस्तर देखने को मिला था रुपए में और अब आप देखिए फिर से 67 कस्तर अनिल कह रहे हैं कि 67 15 के नीचे जाता है तो एक नया लो बनता हुआ दिखेगा इस लेवल पर हमाई नजर होगी है और विशेशक्यों को भी जोड़ेंगे उनसे पूछेंगे कि आज के लिए आपको किस तरह से रुपए को ट्रेड करना चाहिए लेकिन भेल और L&T ये दो ऐसे स्टॉक्स हैं सिधार जिस पर आपकी राय जानना चाहता हूँ हर रोज द और हमारे टागिट से 1150 मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि यहां से स्टॉक नीचे नहीं जाएगा हो सकता है 1050 तक जाए लेकिन जो हाई कन्विक्शन सेलिंग जो हम कॉन्फिडेंट के साथ L&T को शॉट करने के लिए बोलते थे अब वो उस ताइप का सेलिंग नहीं बनता ह यहां से अब यह ससेप्टिबल रहेगा कि इसको 1050-1100 के अच्छे सपोर्ट मिले और वहां से स्टॉंग बांसे बताएं तो मैं अब यहां से L&T में पोजिशनल शॉट जाने की सरा बिलकुल नहीं दोगा और सेम विद बहल बहल माइट करेक्ट 3-4-5 परसंट लेकिन रिस से थोड़ा डाउंसाइड है मेभी तिल 180-175 ओड लेवल उसके नीचे SBI भी नहीं लग रहा है मुझे और करंसी पे भी कमेंट करना चाहूंगा कि डिस्पाइट इनो विए नेरिंग 67-15 जो रिसेंट लो था ग्लोबल कंटेक्स में विए बिन वेरी स्ट्रॉंग करंसी अगर कोई सबसे जादा मजबूत करंसी है तो वह रुपे में अगर आप देखोगे है हाई ग्रोथ कंट्री का तो मुझे नहीं लगता है कि अगर रुपी 67 की नीचे अगर खुल रहा है और वहां पे अगर ट्रेड हो रहा है तो यह बहुत बड़ी चिंदा की विशह नही अभिशेक बताईए क्या वज़े समझें आज इस कमजोरी की और वो 67, 13, 14, 15 जो भी लेवल है पुराना क्या उसके नीचे जाने का खत्रा बढ़ गया है के रुपे के लिए अगर यह बापस आजाता है 67 के नीचे नीचे तो डेफिनेटली हमें कुलूट कर सकते हैं कि रुपी में बड़ी स्टेंट आ सकती है किंतों का 67 के पर होल्ड किया और 67, 15, 20 के लेवल तोड़ दिया थें 40-50 पैसे की विखनेटली हमास है और नजर आ सकती है बड़ ओर ओर रुपे में थोड़ी की स्टेंट है मार्केट में अगर हम ग्लोबल करन्सी से मेंटेंग कंपेर करें जो कि रिस्क अबर्जिन आई है है भी वापस से मार्केट में डाओ अगरा डाउन है कूट नीचे है तो इसका राइन से रुपया भी आज वीक हुआ है बड़ I think second half तर एक view clear आईगी मार्केट में किस ताइप की करन्सी मोड़ में रही है यह बताई अभिशेक दूसरी Asian currencies आज किस तरह से ट्रेट कर रहे ह हैं महां पर भी क्या इतनी कमजोरी देखने को मिल रही है या आज इंडिया मार्केट में थोड़ा ज्यादा प्रेशर देख रहा है आपको अगर अपने अपने नाशनली देखे तो यूरो वगरा थोड़ा बड़ा हुआ है बट जीवीपी गिरा हुआ हुआ है जैपनी य करना चाहें तो यह कह सकते हैं इंडियन करंसी आज भी कम गिरी है बनसपत दूसरे एशन करंसी के मुकाबले जरूर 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 इपूरे मूव में अपनी करंसी करीब करीब 1-1.5% गिरी है बाकी जो करंसी तो तो मैं चाहूंगा कि कुछ दिन और देखके एक ब्राएं कि इसमें अपनी कितनी बड़ी मुमेंटम और कितनी बड़ी बीखनेंस देख रही है बिकॉर यह अबी जो रिशेट हाई थी 67, 15, 20 उस हाई के नजदीब में है तो वो जब तक नहीं तोड़े सब तक कि कहना साही नहीं होगा कि यह जरूर भी को रवाली है बिलकुल शुक हीरो मोटो कॉप पे अप्ग्रेड का कॉल आया है डॉशे बैंक का इन्होंने अब रेटिंग इसकी बढ़ा के बाई किया नहीं है खरिदारी करने की सलाह दे रहे हैं 2830 रुपे तक का इनका लक्ष है मौजुद अभाव से 14% की तेजी यह शेयर यहां से दिखा सकता है 52% क जो बाइक सेग्मेंट का इनका मार्केट शेयर है वो स्टेबल रहेगा आगे इनको ग्रोथ की उमीद है खरिदारी करके चलिए हीरो मोटो कॉप पे समाना है डॉशे बैंक का भारती एटर करस ने अपनी अफ्रीकी देशों में अपनी यूनिट्स पेची थी सिटी को लग पांच हजार तीन सो रुपे तक का इनका लक्ष है कॉम्पक्ट एस्यूवी विटारा ब्रीजा का यह आटो एक्सपो में लाँच करने वाले है वो काफिर पॉजिटिव होगा मगर गोल्मिन सैक्स कन्विक्शन लिस्स से एस बी आई को बाहर कर रहा है मिंटेन कर रहा है का कॉल का टागेट प्राइस तीन सो तीस का इसने से घटा करके नौसो दो सो नबहे तक का कर दिया है ज्यादा स्लिपजिज और ज्यादा प्रोविजिनिंग कमनी के लिए सबसे बड़ा रिस्क है तो यह सारे ब्रोकरेज हाउस आज अलग अलग राए दे रहे हैं इन सारे सारे साथ वजे हमारे दोनों केप्टेंस ने आपको कौन से वह 20 बहतरीन ट्रेडिंग आइडिया बताएं आई एक रीकेप देख लेते हैं उसका फटा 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 का जो कि शरीन के पेवर में आ जाए और इसके लबाब आप आई टी सी पर नज़र रखें यहां पर पैक्ट फूड की जो मार्जन से काफ इंट्रस्टिंग है एक्च्वेल के रिजल्ट से पहले आई टी सी को बेनिफिट आपको आता हो दिखेगा अधिते बिला नोव में आप शॉट कर सकते हैं क्योंकि यह बेसिक टॉप हंडर्ड की लिस से बाहर जा रहा है और इसके अलबा टाटा स्टील पे रेटिंग घट गई है संट पी इसके रेटिंग घटा है इसलिए इसके शॉट कर रखा है एक तो सॉलर का इसको बेनिफिट मिलेगा दूसरा जिसक सामने आई है तो इसे फंड रेजिंग का रस्ता साफ हो जाएगा टीवेस मोटर्स को आप शॉट कर सकते हैं डेरिविटिव डाटा कमजोर है और इसके लाबा इसमें एक टेकनिकल ब्रीच भी हुआ है इसके लाब आप चाहें तो एवरेस्ट इंडिस्ट्री को प्लस करें रिजल्ट बेहत शामदार है आज ये चल सकता है और बजाज फंड इसको भी डेरिविटिव और टेकनिकल बिसिस पर एक शॉट कंडियेट रखा गया है ऐसी स्टॉक्स में जाद अबाओ देखने को मिल रहा है जहां पर बैलेंस शीट की पोजिशन थोड़े सी कमजोर हो दस के नीचे आज एक है सकता है जे हमारे इंट्रा में विविक वाली की राय है और डिपेंडेबल का दरजा दिया है एंड्रू जूले को इसके अलावा अलावाद बैंक में भी बिक वाली की राय सेलेक्टर्स की तरफ से निकल कर आई है तो ये 20 ट्रेडिंग आइडिया स्टॉक 2020 के आपको साड़े साथ से आठ बजे के बीच में हर रोज ये शोज जरूर देखना चाहिए ताकि आपको इस्तार में पता चले लेकिन अगर आप मिस कर देते हैं तो फिर आपको नो बजे के बाद एक छोटा रिकेप ताकि आपको पता चले जाए कोन कोन से स्टॉक्स रिकमेंट किये गए चलिए अब मैं बता दूँ आपको प्री ओपनिंग सेशन का क्या हाल है दोसुपचास अंक नीचे सेंसेक्स दिख रहा है और निफ्टी 95 अंक नीचे दिख रहा है ये प्री ओपनिंग सेशन का हाल है और 200 अंक नीचे दिख रहा है बैंक निफ्टी तो खालत तो खराब है शुरात कमज़रे के साथ होगी स्टॉक्स जहां पर एक्शन होगा उस पर भी राह ली जाएगी लेकिन मैं जानना चाहता हूँ यहां पर सिधार्थ से सिधार्थ क्या टाटार स्टील और कोई दूसरा मेटल स्टॉक है आपकी नजर में जहां पर आपको मंदी करनी है इस वक्त है टाटा स्टील के अलवा मुझे जादा दाउनसाइड दिख रहे है स्टॉक्स में लेकिन उसमें ट्रेड बनेगा नहीं अनिल जी विकॉस अलरी लाज तीन चाह ट्रेडिंग सेशन में हिंडाल को वेदन ताम ने दिखा की काफी स्टॉंग करेक्शन आया है तो थोड़ा औ बने दोख गए तो टाटा स्टील नहीं बने और बहुत खासा रीजन भी नहीं था कि इतना बड़ा बांस बांस बेगा जाए है आए अगेन अन्डेसंट गारे तो चाली से तक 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 लेकिए ते इसमें बहुत तगली लॉंग पोजिशन से नहीं बने थी और बहुत खास बांस बैग तो मुझे लगता है कि एक अच्छा शॉटिंग केंडिटेट है और ये वापिस 220-225 के लेवल तक आ सकता है टाडा स्टील में भी यूनो डाउन टू 215 अलसो तो ये जिसकी शॉट पोजिशन से उसमें बरकरा रखें फ्रेश शॉट पोजिशन भी इनिशेट कर सकते हैं अगर बहुत तगड़ा डाउन ओपनिंग ना हो तो ओके चलिए बाजार खुलने ही वाले हैं अब तक इन्फोसिस के नंबर्स नहीं आए जिसका बाजार को बेसबरी से इंतजार था देखना होगा कब तक नंबर्स आते हैं अभी भी होप से लाइव हैं दो मिन परसेंट का तो कुछ लोग चिंतित हो गए और आज फिर से दबाओ के साथ खुलने के संकेत ये शेयर दे रहा है चार्ट इसके कैसे लगते हैं आपको कि कि मार्क संस फर्मा जुलाई और आउगस्ट के बीच में बहुत अच्छी रैली दिखाया था करीबन साथ के आसपास से लेके डवल ऑल्मोस्ट डवल हो गया था उसके बाद में आप देखेगा तो कफी वालटिलिटी और रेंजबाउंड मूब्मेंट एन इस्पेशली प्रिक्टाउन हो और है 20 परसेंट ब्रेंग डाउन इसमें अपना 200 डे को भी तोड़ दिया है इसी पैटन को डिस्टिबूशन पैटन कहते है कभी किसी को लास लेना हो तो इस माकसंस फर्मा को चाट की उसके आजा सकता है कि इस इस आप्षिक डिस्टिबूशन ब्रेंग और या वो आने वाला है उसी के चलती है ऐसा खल रेकॉर्ड वॉल्यूम के संग ये गिरावाट वाया है और आज के दिन भी ये वीक्नेस दिखा सकता है को संसेक्स गिरावट थमकी नज़र नहीं आ रहे है और निफ्टी है 105 अंको के नुकसान के साथ अब 350 अंको का नुकसान संसेक्स में होता हुआ दिख रहा है के साथ बैंक्स कमजोर है खास्तर सरकारी ब्योबी पी एनवी एसबी आई बहत तेजी से टूटते वे भे लेंटी हमेशा की तरह कमजोर टाटा मोटरस ग्लोबल चिंताओं में गिरता है तीन परसे नीचे और सरकारी बैंक के साथ प्राइवेट बैंक्स भी पीछे नहीं ह एक्सिस आईसी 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 बहत कमजोरी के साथ शुरुआत करते हो दिख रहे हैं और लगातार तीसरा ट्रेडिंग सेचन है भारती आईडिया जवर्दत दबाव में रिलाइंस इंडर्स्री बढ़ता है और ये शेर कमजोर हो रहे हैं कुछ ट्रेंट पकड़ने और प इस स्टोक पर आता हो दिख रहा है टाटा स्टील के लावा एंसी सी नागार जुन कंस्ट्रक्शन काफी तेजी से गिरता हो दिख आई बुन रियल पांच परसंट की तेज गिरावत यहां पर और ट्रेडर्स के पसंद्दर काउंटर जो हमन की टीम में भी था जी एमार इ रखिए रिलाइंस पावर रिलाइंस केपिरल जो तरफा गिरावत है सब तरफ यहाल और वाइदा कारोबार में सिफ्स दो शेर मजबूत है आई टी सी के अलावा माइन्ट्री जो की बॉर्ड मेठक करने वाला है बोनस पर तो उससे आपको अंदारे लगेगा कितना जबर 252 तक नीचे गया उसके बाद फोरी सी रिकावरी दिखाने के कोशिश कर रहे है भारती वजार लेकिन जैसा आप कहरे हैं मूड काफी खराब है IDBS सबसे आदा पिट रहा है इसके अलावा कुछ मिट कैप स्टॉक्स देखिए जहां पर आपकी नजर होनी चाहिए जहां कल भी गिरावट देखने को मिली थी हम कुछ देर पहले हम बात कर रहे थे हैं माकसन फार्मा की 8% कमजोर है कल 20% की गिरावट के बाद चीनी शेयर देखिए कल एक रिकावरी जरूर दिखाई थी सेकेंड हाफ में लेकिन अब ये रिकावरी सिस्टेन नहीं हो रही है श्री र रॉपए की बड़त दिखा रहा है हरी निशान में ट्रेड करता हुआ लेकिन आप देखिए इन्फोसिस जिन्होंने ये सोचा था कि प्री मार्केट में नंबर तक तक तो नहीं आए हैं आप देखिए यहां पर भी थ्टुआ सब आफ देखने को मिल रहा है सबावट की ही चार पांच गिरने वाले शेयर ते और आज भी देखिए जो एडवांस डिकलाइन रेश्यू है ये कल से भी ज्यादा खतरनाक तस्वीर दिखा रहा है एक बढ़ने वाले शेयर के सामने आज 18 गिरने वाले शेयर है बिलकुल तो दबाव कहीं से कम होता नहीं दिखा है सिर एक दो शेयर जिनका जिक्रे करना होगा एवरेस इंडिस जिसने कल बागार बंद होने के बाद अच्छे नतीजे दिए चार परसंट उपर है ये शेयर रेडिंग्टन के लिए हमने बताया ना HDFC मीचल फंड ने 80 लाग शेयर खरीदें कल 110 में मामूली हरे निशान में एक आप जाना क्या हो रहा है या आठ परसंट नो परसंट नीचे आईड़ी बैंक में बहुत देज गिरा उट होती दिख रही है फटाफट एक चार्ट पर लेवल लिये जाए यहां पर आईड़ी बेंक में रेज़त बताईए इतना गिरा है नो परसंट नीचे अब क्या कही सपोर्ट लेवल दिख रहे हैं आपको इसमें सपोर्ट अभी देखना नहीं चाहिए क्योंकि यह 63 अगर तो यह हो सकता है कि 60 के भी नीचे चला जाएगा तो इसमें अभी सपोर्ट मत देखिए एक्चुली बैर मार्केट बैर मार्केट अगर यह फ्रेज अगर आपको अच्छा नहीं लगता है लेकिन अगर है तो बताने ही पड़ेगा आपको मैं यह बोलना चाहूंगा कि जब जब ऐसी खराब माहुल होते हैं उसमें रेजिस्टेंस देखिए सपोर्ट मत देखिए सपोर्ट काम नहीं करते हैं और यह इसमें डिजपोइन्मेंट है इसमें डिजपोइन्मेंट है जो सोच के उपर लेके गया था वो नहीं हुआ तो अभी डिजपोइन्मेंट के चलते इसमें पिटाई अभी और ज्यादा होगा तो 63 का जो सपोर्ट है वो अगर काम करे तो बहुत अच्छा है नहीं करने से फिर उमीद कीजिए कि 60 तक की चला यह आप देखिए हमने आपसे कहा था कि 7,450 कस्तर नहीं तूटा है अब आप देखिए 7,450 कस्तर भी तूट चुका है थोड़ी बहुत रिकवरी होने की कोशिश हो रही है लेकिन वो नाकामयाब है यहां पर बिकवाली का प्रेशर जादा है और अब आप देखिए एक बढ काइंस इंडस्ट्री के स्टॉक पर क्योंकि इसने ही कल बाजार को संभालने का काम किया था और देखते हैं यह आज किस तरह से ट्वेट कर रहा है कल 52 हफते का नया उच्छतम तर इस स्टॉक ने लगाया था और आज दरसल सपोर्ट नहीं कर रहा है यह स्टॉक और इन्फ दोर ही देखने को मिल रही है चौत अर्फा इस समय रजत आप से राय लेना चाहूंगा निफ्टी पर इन लेवल्स पर कोई एक ट्रेड आप निफ्टी पर अगर लेना चाहें तो वह किस तरफ का होगा तरफ में आप एग्रेसिव ट्रेडर होंगे तो आप शॉट कॉल लेंगे और उस 748 0 के उपर में स्टॉप लगा के आप शॉट कॉल ले सकते हैं बट मैं जो पहले भी का था कि 7385 मैं उमीद कर रहा हूं तो उसी के आसपास जाने से हो सकता है कि 7350 के नीचे स्टॉप लगा के लॉंग पॉजिशन बनाने का सोचूंगा बट एग्रेसिव ट्रेडर्स कन अफ्कॉर्स टिके ट्रेड 748 0 आज के हाई के थोड़ी सी ऊपर वो स्टॉप लगा के उसमें ट्रेड लेने से कुछ मिल सकता है क्योंकि यह दिस इस काइंड आप पैनिक नीच शुरुआती कारोबार में 2% ओपन इंटरेस्ट यहां पर बढ़ा है कम हुआ है और वो है जेट एरवेज और 3% स्टॉक नीचे हुआ है अच्छी तेजी दिखाने के बाद जेट में करेक्शन आ रहा है जो ओपन इंटरेस्ट गिर रहा है जिसा लग रहा है कि तेजी करने स्टॉक से प्रॉफिट बुक करके बाहर निकलना चाहिए जो भी बेनिफिट और कुड़ के गिरतने से हुआ है कंपनी सो इंग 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 यहां से बहुत ज्यादा बेनिफिट नहीं होगा और अभी एक कॉमन ट्रेड हो गया कि अविशन स्टॉक सा द कंपलेटली मुड़ आफ यही मानते हैं आपको भी लग रहा है कि चार्ट पर यह शेर आप ऊपर जाने से थोड़े थक रहे हैं जे जेटेर वेज थोड़ा सा गैप डाउन खुला है बादार के मूड के साथ क्या करना चाहिए यहां पर स्पाइस और इंटर ग्लोप पर भ कि कोई जगा पे लॉंग नहीं किया जा सकता है तो चलो एविशन स्टॉक्स ले लिया वो अच्छा चलता है इसमें मेरे ख्याल से जेट सबसे बढ़िया प्रदर संदिया था क्योंकि फ़ाइस जेट भी ठग गया था थोड़ा सा इंटर ग्लोब भी ठकान दिखाता है लेकिन जेट चल रहा था तो इसलिए जेट में हो सकता है थोड़ा मैगनिफाइड रूप में यह सेलिंग हो सकता है और इस लेवल पे जो सिद्धात कह रहा है मैं भी ओही कर रहा हूं कि अपसाइड फर जेट वस एस सच कैप्ट आराऊं सेवन नाइंटी एट जरो टूट अट वसी के आसपास वो पहुंच चुका था तो इसका हो गया अभी यह नीचे जाने की पॉसिपिलिटी है और दूसरी बात यह है कि अनेल जी अगर वर्लड वाइड एकनोमिक्स में कॉ तो एविएशन स्पेस में कॉर्पोरेट ट्रैवल थोड़ा कम होगा और इसके चलते यह सब काउंटर में भी कुछ तो वो बेनेफिट एक तरफ रौ मेटेरियल का आता है लेकिन सेल्स में कुछ घटोती होने की पॉसिपिलिटी अभी समने आ जाएगा तो इसके चलते पॉसिएट में कोई पॉसिशन मत रखिए चले तो अब यह ओवरोंड सेक्टर हो चुका है और यह हमारे एक एक एक्सपर्ट नहीं दोनों एक्सपर्ट कह रहे हैं रजत भी कह रहे हैं और सिधार्त भी कह रहे हैं यहां पर थोड़ा सा कॉशिएस रहने की जुरूत है Majla है उस के नतीज़े कुछी देर में आने ओले हैं देखना होगा किस boy हैं किना नंभर्स आते हैं अब क्योंकि नंबर्स ने रहों रहने की आए नगार आएग उसके बाद में या अपना जो ट्रेंड है वो एक्शुली काइम होगा वो काफी दिखेगा तो इसलिए इसमें ट्रेंड नहीं करें तो बेतर है बट संके थोड़ी सी वीक कही आ रहा है इस समय इन्फोसिस की तरफ से जो एक बयान आया है नतीजे नहीं बयान तो एक आया कि उन्होंने पुनीता कुमार सिना को इंडिपेंडेंट डायरेक्टर न्युक्त किया है पुनीता कुमार सिना जियां उनको आप कई बार से इन्वी सी आवाज पर देख चुके हैं उनको इस समय इंडिपेंडेंट डायरेक्टर न्युक्त किया गया है तो नतीजे आने वाल कामकाज किया है पुनिता जी का वो बैक्राउंड और वो यहां पर एक डायरेक्टर के तोर पर Infosys के बोर्ड पर अपनी सेमाइन देगी यह इस वक्त एक बड़ा डवलप्मेंट तो चुकि अब इन्फोर्मेशन आने का सिलसिला शुरू हो गया तो इसलिए हम उम्मीद कर सकते हैं अब बस कुछी सेकंड्स में शायद रिजल्स आपके सामने आते वे नजर आएं तो इस वक्त आपको ट्रेडिंग स्क्रीन से इधर उदर बिल्कुल भी हिलना नहीं है हटना नहीं है किसी वक्त नतीजे फ्लेश हो जाएंगा नतीजे के पहले मैं आपको इन्फोसिस का स्टॉक दिखा दूँ कैसे ट्रेड कर रहा है एक हजार अट सट पर फ्यूचर है और दो धाई परसें चलिए टूटता नजर आ रहा है अब धाई परसें का नुकसान इन्फोसिस के स्टॉक म एक हजार साट का लेवल फ्यूचर में तोड़ा है और कैश में मैं बता दो इन्फोसिस का स्टॉक इस वक्त ट्रेड करता हो दिख रहा है एक हजार अट थाउन के आपकी स्क्रीन्स पर हाला कि बाकी के नंबर आने का आप इंतजार करेंगे कंसॉलिडेटेड नंबर किस त इस कामपनी ने क्लॉक किया है यहां इन्फोसिस के यह दो आंक्रे आपकी स्क्रीन्स पर आशीश वर्मा हमारे रिसर्च है जुड़ चुके हैं जो क्लोजली ट्रैक करते हैं इन्फोसिस को सीधे उन्हीं के पास चलते हैं यह दो नंबर्स आएं लेकिन बाकी नंबर्स का बेट करना पड़ेगा जहाब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद इस बार एक फ्लाटिश पर्फॉर्मेंस होगा टॉलर रिविन्यू बाकी नंबर्स का भी इंतजार करेंगे लिजे तंसौल्डेटेड रिवेन्यू का नंबर भी हमारी स्क्रीन्स पर जिसके माइने हैं इंफोसिस ने क्लॉक किया है तीसरी तिमाही में आशिश क्या एक्सपेक्टेशन थी रिवेन्यू के फ्रंट पर प्रंद्राजार नौसो दो आपने का सही का हम एक्सपेक्ट करते तीन चुथाई फीजदी के आसपास तो पंद्राजार साथ सो पचास कोड़ोबे का एक्स पास तिमाही दर तिमाही मुनाफ़ा कम होता हूँ नजर आएगा मुनाफ़ा इंफाक्ट दो परसंट बढ़ा है तो रुपे में रिवेन्यू रुपे में मुनाफ़े का आखड़ा उमीद से कहीं बहतर नजर आ रहा है तो लगाता है तीसरा कोटर होगा एक मांक्ट कॉमेंस होगी अगर वह आंखड़ा बहतर आ गया तो फिर मज़ई आ जाएगा। अच्छे हैं लेकिन आशिष्ट इस तरह से कह रहे हैं कि नजर रहेगी अनेल की डॉलर की रिवेन्यू किस तरह से आती है वहां पर ग्रोथ कैसी रही है बिल्कुल और इस बीच आई डी बाई कैपिटल का रिसर्च एक्सपर्ट जो आई टी शेरों को और इनफोसिस को बेटर हैं एंप्रॉतनली अच्रों अब बने आटर मेरे एक्सपेक्टेशन के काफी बेटर इन यह बताई एड डालर आयकि आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है कुछी देर में वह फिगर भी हमारे सामने आज आएगा आप किसे च्पेक्टेशन के साथ काम काज कर रहे थे क्योंकि डिसपॉइंटमेंट था जब इंफोसिस ने कहा था कि साल की पहली छहमाई के मुकाबले दूसी छहमाई कमजोर रहने वाली है और इसके बाद नोनों ने बीते कोटर का जब एनरिस कॉन्फरेंस कॉल वह था नमबर्स के बाद तो ये भी हलेट करते हैं कि मार्जिंस क्लॉक करते हुआ आपको नज़र आएंगे बाकी परेमिटर से नमबर्स स्ट्रॉंग है तो में खाल से एक बड़ा पॉस्टिब सर्प्राइज है क्योंकि सीजनली वीक होते हैं इंफोसिस ने चिन्नाई फ्लट की कोई वर्निंग नहीं दी थी तो एक्सपेक्टेशन तो ऐसे सब्डूट थी और उस सब्डूट एक्सपेक्टेशन पर एक अच्छा परफॉर्मेंस आता हुआ अशीश आप देखिए इंफोसिस के अच्छे नतीजों के चलते टीसीएस में जो गिरावट देखने को मिलती वो भी थम गई है और तीसीएस का शेयर भी देखिए अ तो IT सेक्टर का मूड सुधारने का काम कर रहा है यह दिगज इंफोसिस 1-1-1-1 के उपर इस समय ट्रेड करता हुआ एक अच्छी राली स्टॉक ने दिखाई है कल तीन परसेंट की बढ़त के बाद आज फिर से यहां पर तेजी की पोजिशन यहां पर ट्रेडर्स के बना है 2407 पर 2390 के हमारी एक्सपेक्टेशन थी हमें एक्सपेक्ट करते फ्लाट होगा दो थी हाई फीजदी के आसपास डॉलर आये में भी एक ग्रोथ देखने को मिल रही है तो अब सारे चेक बॉक्स जो होते हैं साब टिक कर लीजे डॉलर आये हो रुपे में आये हो मार्जि क्या है तो आपको हमारी आवाज आ रही है आप देखिए इवन इस बार तो अट्रीशन का नंबर में भी सुधार देखने को मिला है सारे नंबर आप छोड़ दीजिए लोगों ने इनफोसिज के चोड़ना बंद कर दिया नए मेनेजमेंट के लागा हम ऐसा ही थोड़ी व इनफोसिज में अब क्या करना चाहिए 1135 यह लेवल आगया है पांच परसंट का उचाले यहां से और थोड़ा मोमेंटम आ सकता है डेटा के बरे में बता रहा हूँ 1100 के आसपास बहुत शॉट पोजिशन बनी थी यह काउंटर में और उसके बाद 1050, 1040 तक आया था और एक रेंज में था इनफोसिज काफी टाइम से 1000-1020 ऑन डे लोगर साइट 1100-110 अंदा है साइड क्लियरली एक शॉट कवरिंग बाउंस यहां से बनता है लोग नया नहीं बनने देंगे मार्केंट में ऐसा लग रहा है और यह जो कॉंफिडेंस आ रहा है उनकी तरह से यह काफी सरह नहीं है आशीश नहीं मैं सोड़ा सा क्रेक्शन 10-12% में रहाद से लास्ट कोर्टर के एंड में रहने का था इस फ्राइंच लियर में 10-12% कॉं असनी के बारे में बात कर रहा था कि 10-12% expected है maintain करेंगे बलकि कुछ तबका यह मान रहा था जिस तरह से marked out performance पहली छमाई में देखने को मिला था शेयर इस guidance का lower end upper device कर सकते हैं और वो upward division हुआ है पहले जो ख़बर चल रही थी हमाई पर उसमें गरबर थी वो पुरानी खबर अब आप देखिए 12.8 से 13.2% का उन्होंने इंप्रूव होता हुआ और अब शायद इस street सटीक पड़ती हुई कि इस financial year में टीसे से better growth infosys clock करता वा नजर आएगा और ध्यान रखें स्वीट मान रही थी इस बात को लेकिन timing इतनी जल्दी इतना advance होगा यह किसी नहीं नहीं आशी डॉलर रिवेन्यू का जो expectations है वो भी अब हमारे सामने आ गया है वो कह रहे हैं कि डॉलर टर्म में 8.9 से 9.3% का उनको expectation है तो guidance यह कैसी लग रही है आपको डॉलर टर्म में? street constant currency को ज़्यादा watch करें लेकिन ध्यान रखें बीटे quarter में आपने जो dollar revenue guidance की बात करी थी company ने घटा दी थी cross currency headwinds के चलते हैं और अब marked improvement है जिस level से घटाई थी उस level के भी उपर जाते हुए मैं आपको बता दूँ 7.2 से 9.2% की पहले range दी गई थी उसे घटा कर 6.4 से 8.4% कर दिया था बीटे quarter में और अब आप कह रहे हैं 8.4 से 9.3 यानि कि जो previous level जिससे घटाई थी उससे भी बहत तरी guidance होती हुई तो numbers definitely बहुत strong है और कल काफी हद तक लोगों ने जिस तरह का डर लगया था दीसस के numbers में एक एट घंटे का delay था उसके बड़े कमजोर आए थे मुझे लग रहा था शायद Infosys से disappointment आने वाला है लेकिन यह तो बड़ा positive surprise है तो सिक्का साब का सिक्का चल गय चल रहा है पिछले 3-4 quarter से चल रहा है बिल्कुल चल गया था और जो काफी ऐसे लोग थे actually मैं सुन भी रहा था कि जिन लोगों ने management में बदलाओ के बाद Infosys पर भरोसा किया उनका भरोसा सही साबित होता दिख रहा है बहतरी इन ग्रोथ आते हुए लेकिन अब रजत शाय 1115 के नीचे रखना चाहिए 1135 साइंटीज को क्रॉस करने से 1155 का टार्गेट होगा 1115 क्रॉस करने के बाद में इसमें और तेजी दिख सकता है बट फिलहाल मैं यह कहूंगा कि आज के लिए 1135 से साइंटीज बहुत महत्पून लेवल रहेगा बीच में और उपर में 1115 कर लेते हैं मुनाफ़ा वसूल कर लेते हैं अच्छा कहा आपने अगर मैं होता तो क्या करता मैं पूक कर लेता है इस समय एक बार और एक चीज देखते हैं मार्केट में दरसल कौन से स्टॉक किस तरह का प्रदर्शन दिखा रहे हैं इन्फोसिस यह एक ऐसा हेवी वेट है कर रहा होता तो आज हम काफी नीचे होते टेक महिंद्रा थोड़ी सी मदद कर रहा है हरे और लाल निशान में इस समय जूलता हुआ है चलिए हमारे सारे एक्सपर्ट से विदा लेने का वक्त है बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज पहला सुदा में हमारे साथ जुड़ और सियो निले शाह हमारे साथ कारिकर में शामी जूलता है